जय भीम साथियों, आप सभी जानते हैं 10 अक्टूबर 2023 को अंबेडकर जनमोर्चा के द्वारा Gorakhpur में कमिश्नर कार्यालय पर डेरा डालो घेरा डालो आंदोलन किया गया था। हमारे आंदोलन में जो हमारी मांग है वो सभी दलित, पिछड़े, गरीब, भूमिहीन लोगों को प्रति परिवार एक एकड़ जमीन दिलाने की हमारी मांग है और इसी मुद्दे पर हम लगातार आंदोलन चला रहे हैं। 10 अक्टूबर को आंदोलन के दौरान सरकार ने हमें गिरफ्तार किया, हमारे साथियों को गिरफ्तार किया। लंबे टाइम तक हम जेल में रहे, जेल से रिहा भी हुए और अभी बाकी जो हमारे साथी बचे थे उनको दो दिन पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी जमानत दे दिया है। हमारे अब सभी साथी कानूनी रूप से अब आजाद हो चुके हैं, स्वतंत्र हो चुके हैं। सरकार हमें जेल में भेज करके सरकार ये सोच रही होगी कि हम डर गए हैं, पर हम सरकार को ये संदेश दे रहे हैं, सरकार को ये मैसेज दे रहे हैं कि आप ये मत सोचो कि आपने हमें जेल भेज दिया, आपने हमें डरा दिया। हम डरने वाले लोग नहीं हैं। हमारी लड़ाई जारी रहेगी और ये हमारी लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक हम जमीन गरीबों को दिला न दें। जब तक गरीबों को जमीन नहीं मिलेगा तब तक हम रुकेंगे नहीं। हर भूमिहीन परिवार को एक एकड़ जमीन दिलाना हमारा मकसद है और सरकार को फिर हम संदेश दे रहे हैं और बता रहे हैं कि पिछली बार तो आपने हमारे साथियों को और हमको धोखे से जेल भेजा, कुछ गिनती के लोग जेल गए, लेकिन इस बार हम खुली चुनौती दे करके और ऐलान करके हम फिर आ रहे हैं। और इस बार जब हम आएंगे तो सरकार की जेलों में जगह कम पड़ेगा। अब आप अपनी जेल खाली करो, अपनी जेल खाली करा लो। और हम देख रहे हैं कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की औलादों को कितनी जेलों में आप कैद करते हो। हम पूरा ऐलान करके, लड़ाई हमारी रुकने वाली नहीं है, हम फिर आ रहे हैं। उनतीस जनवरी, 29 जनवरी का दिन याद करो, दिन नोट करिए, 29 जनवरी JanAkroshMarch होगा। ये जो JanAkroshMarch होगा 29 जनवरी 2024 में, ये JanAkroshMarch सरकार की वादा खिलाफी के खिलाफ होगा। जब हमारा आंदोलन 10 अक्टूबर को हुआ तो मुख्यमंत्री ने बयान दिया था कि दो महीने में हम सवा करोड़ लोगों को जमीन का पट्टा देंगे, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं। आंदोलन के दौरान प्रशासन ने समझौता किया था कि पांच लोगों की कमेटी अंबेडकर जन मोर्चा की तरफ से बनेगी और पांच, पांच लोगों की कमेटी प्रशासन की तरफ से बनेगी, लेकिन इस पर भी अभी तक प्रशासन की तरफ से कोई गंभीर कदम नहीं उठाया गया है। इसलिए सरकार अगर ये सोच रही होगी कि हमने Nirala जी को जेल भेज दिया, साथियों को जेल भेज दिया, तो ये लोग डर गए होंगे, हम डरे नहीं हैं। अब आप नोट करो, हम फिर आ रहे हैं और इस बार जब आ रहे हैं तो ऐतिहासिक तरीके से आ रहे हैं, पांच लाख से ज्यादा लोग रहेंगे हमारे साथ। और पूरे यूपी ही नहीं, पूरे भारत में सबसे बड़ा ये जन आंदोलन होगा सड़कों पर, ये हम आपको दिखाएंगे। 29 जनवरी को शहीदों की स्थली चौरी चौरा, क्रांतिकारियों की भूमि चौरी चौरा, शहीद स्मारक चौरी चौरा से हम 29 जनवरी को निकलेंगे JanAkroshMarch लेकर के Gorakhpur आएंगे। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर चौक जो कमिश्नर कार्यालय के सामने है, बगल में है, वहां पर आएंगे। बाबा साहब अंबेडकर चौक पर हम बड़ी सभा करेंगे और वहां से हम फिर जेल की तरफ मूव करेंगे। और मैं फिर कह रहा हूं सरकार से और Gorakhpur जिला प्रशासन से कि खाली करो जेल, हम आ रहे हैं। अगर हमें न्याय नहीं मिलेगा तो हम जेल जाने के लिए तैयार हैं। और अब हम देखना भी चाहते हैं कि आपकी जेलों में जगह कितना है। और दलित पिछड़े गरीब मुस्लिम समाज के लोग इतनी बड़ी संख्या में आ रहे हैं कि अब जेल में आप हमें रोक नहीं पाओगे। और जमीन का जो अधिकार है, जो दलितों पिछड़ों का हक है, ये आपको देना पड़ेगा। हम औलादे हैं बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की। जब तक हम अपना अधिकार लेंगे नहीं तब तक हम रुकेंगे नहीं। हमारी लड़ाई कल भी जारी थी, हमारी लड़ाई आज भी जारी है। और साथियों, हम आपसे भी अपील कर रहे हैं, तैयारी शुरू करो। 29 जनवरी को चौरी चौरा शहीद स्मारक पर पहुंचिए। लाखों की संख्या में, पांच लाख से अधिक लोगों को लेकर के हम लोग पैदल यात्रा करेंगे, पद, पैदल यात्रा करके आक्रोश मार्च निकालेंगे। चौरी चौरा से लेकर के हम Gorakhpur बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर चौक तक आएंगे, फिर वहां से आगे का हम कदम उठाएंगे। साथियों, आप सभी लोगों से मेरा आग्रह है कि जो भी साथी जहां हैं, आज से ही आप तैयारी शुरू करिए। आंदोलन की तैयारी साथियों, बिना संघर्ष के हमें कुछ नहीं मिलेगा। हम लड़ाई 75% जीत चुके हैं, अब 25% लड़ाई और बाकी है। पूरी हिम्मत के साथ पूरी तैयारी करिए, डरना नहीं है, लड़ना है। और हक हमेशा लड़ने से मिला है, हक हक हमेशा जनसंघर्ष से मिला है। तो ये संघर्ष हमारा जारी है। आप आइए 29 जनवरी को। आप सभी लोगों से मेरा अपील है, मेरा आग्रह है। जय भीम।